को परिपालन में दुरुस्त करें। ये कहाँ से इंटरिम ऑर्डर हो गया? और हाई कोर्ट के आदेश या तो आप पढ़ते नहीं है हाई कोर्ट का आदेश, या you are under influence.
आगे ये भी लिख रहे हैं सर,
No sir, I was not sir. Sorry sir, लेकिन इसमें इंटरिम ऑर्डर में क्वैश लिखा हुआ था, इसलिए हमने पूर्व की स्थिति बहाल कर दी।
उसके आगे क्या लिखा हुआ है?
दोनों पक्षों को नोटिस सर।
उसके बाद आपको ये कहा था कि पूर्व की स्थिति बहाल करें।
क्वैश का मतलब यही है।
क्वैश का मतलब क्या होता है आप हमें बताएंगे? क्वैश का मतलब ये होता है,
सॉरी सर, सॉरी।
अगर क्वैश कर दिया था तो फिर हाई कोर्ट को लिखने की क्या जरूरत थी कि 90 दिन में दोनों पक्षों को सुनवाई का मौका दें?
दोनों सर अभी हम लोग
आप तो सुप्रीम कोर्ट हो गए, हाई कोर्ट के ऑर्डर्स को इंटरप्रेट करेंगे।
सर प्रोसेस में है सर.
क्या प्रोसेस में है? क्या बाबू लिखता है आपके आदेश? ये तो अंग्रेजी में लिखा है, आप ही ने खुद लिखा होगा ये तो।
Was given to him.
Yes, where is SDO? बताइए, Service report बुलाई थी आपने, कहाँ है service report?
Yes sir. Yes sir. Sir interim order किया है सर अभी हमने।
नहीं, इंटरिम ऑर्डर किया है आपने, सर्विस के लिए नोटिस भेजे थे ना, आप फिर कहाँ है?
नोटिस इशू हुए थे सर, लेकिन वो जो है सर इस पे लगे हुए हैं सर।
तामील हो गई थी नोटिस की?
नोटिस तामील अदम तामील हुई थी सर, वो उस एड्रेस पे नहीं रहते हैं।
फिर कहाँ लिखा है आपने कि नोट पढ़िए, इम्प्यून्ड ऑर्डर पढ़िएगा। क्या शुभ नाम है आपका?
अनुराग तिवारी नाम लिखा है सर।
हाँ, पढ़िएगा इम्प्यून्ड ऑर्डर। साहब, आप किस बैच के डिप्टी कलेक्टर हैं आप?
सर मैं 16 से हूँ सर, ज्वाइन किया 16 से सर।
हैं? 2016 से हैं, पब्लिक सर्विस कमीशन से सिलेक्ट होकर आए थे।
सर सर
तो ऐसा ऑर्डर ट्रेनिंग नहीं हुई आपकी क्या?
हुई है सर.
फिर पेशी दिनांक 10/4, तो 10/4 को आपने क्या लिखा?
सर सर
माननीय उच्च न्यायालय के एक दिवस पूर्व स्थिति को परिपालन में दुरुस्त करें। ये कहाँ से इंटरिम ऑर्डर हो गया? और हाई कोर्ट के आदेश या तो आप पढ़ते नहीं है हाई कोर्ट का आदेश, या you are under influence.
आगे ये भी लिख रहे हैं सर।
no sir, I was not sir. Sorry sir, लेकिन इसमें इंटरिम ऑर्डर में क्वैश लिखा हुआ था, इसलिए हमने पूर्व की स्थिति बहाल कर दी।
उसके आगे क्या लिखा हुआ है?
दोनों पक्षों को नोटिस सर।
उसके बाद आपको ये कहा था कि पूर्व की स्थिति बहाल करें।
क्वैश का मतलब यही है।
क्वैश का मतलब क्या होता है आप हमें बताएंगे? क्वैश का मतलब ये होता है,
सॉरी सर, सॉरी।
अगर क्वैश कर दिया था तो फिर हाई कोर्ट को लिखने की क्या जरूरत थी कि 90 दिन में दोनों पक्षों को सुनवाई का मौका दें?
दोनों सर अभी हम लोग
आप तो सुप्रीम कोर्ट हो गए, हाई कोर्ट के ऑर्डर्स को इंटरप्रेट करेंगे।
सर प्रोसेस में है सर।
क्या प्रोसेस में है?
उसके बाद हियरिंग में लिया है सर दोनों पक्षों को सर।
कब लिया आपने,
उसके बाद सर हमने कंटिन्यू उसको प्रोसेस में लिया है सर, अभी हियरिंग चालू है
कब सुनवाई करी आपने, ये बताइए।
सर, इन प्रोसेस है sir.
What is in process, ये क्या जवाब होता है? सरकारी जवाब यहां मत दीजिए, you will be in trouble.
Sorry sir.
Notice किस तारीख को तामील हुआ ये बताइए।
8/4/23 को सर।
जी, तामील हो गया इनके ऊपर, तो इसमें आपने क्यों नहीं लिखा कि नोटिस तामीली के बाद कोई उपस्थित नहीं?
8/4/23 को सर। जी सर, ये है सर इसमें
अगर 8/4/23 को तामील हो गया था तो 11/4/23 के आदेश में आपने क्यों नहीं लिखा?
सर। सर इसके पहले एक और इन्होंने एक एप्लीकेशन यहाँ पर हमारे यहाँ फाइल की थी sir.
हमें उससे मतलब नहीं है। I am asking you simple question that if notices were served on the petitioner on 8/4, then what prevented you from writing this fact that despite service of notice petitioner is not appearing?
Sir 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 sir
तो बाबू नहीं लिख सकता इतना तो।
खुद देखते हैं सर।
जी
ऑर्डर शीट बाबू लिखता है सर।
ये बाबू ने लिखी है 11/4 की।
आपने लिखा है कि बाबू ने लिखा है?
ये मैंने लिखी है सर 11/4 sir.
हाँ, तो कहाँ लिखा है इसमें आपने कि तामील उपरांत अनुपस्थित?
सर सॉरी सर, बट ये इंटरिम ऑर्डर है सर, ये
नहीं नहीं, इंटरिम ऑर्डर पास करने के लिए आपको हाई कोर्ट ने कहा ही नहीं था। ऐसा भी आपने नहीं लिखा कि अंतरिम आदेश है।
पेशी में लिया है सर। फिर आगे सर 27
फिर आपने लिखा है तदनुसार अनावेदक को नोटिस जारी किया जाए, मूल प्रकरण आदेश दिनांक को संलग्न किया जाए।
सर। सर
अब कुछ और इसके बाद रिकॉर्ड भी 11 तारीख के बाद जो है 5 दिन बाद जो है 17 तारीख को इन्होंने रिकॉर्ड भी रेवेन्यू रिकॉर्ड में एंट्री भी कर दिया। 90 दिन का समय दिए, इतनी जल्दी थी माय लॉर्ड।
नहीं सर, हमने 90 दिन का पूरा हियरिंग में है सर, 90 दिन कंप्लीट नहीं हुए हैं sir. Sorry sir.
आपने फिर रेवेन्यू रिकॉर्ड क्यों दुरुस्त कर दिया, ये तो समझाइए ना थोड़ा सा।
Sir order quashed, sorry sir, sir
SDM को करेक्ट करिए।
sir
देखिएगा, Shri Satya Prakash Mishra, learned counsel for the petitioner. Shri, तुम नाम बताइए आपका है?
Anurag Tiwari, Doctor Anurag Tiwari.
Doctor Anurag Tiwari. किस चीज के डॉक्टर हैं आप?
मैं PhD हूँ सर।
PhD हैं।
Sir
अच्छा, doctor Anurag Tiwari, sub divisional officer, tehsil Huzur, नहीं sorry, sub division Huzur, district Rewa, present in person along with, आपका नाम बोलिए ji.
Shweta Yadav, government advocate. Shweta Yadav, government advocate.
Miss Shweta Yadav, government advocate. It is submitted that order impugned is an interim order. However, this court is not satisfied that this order is interim in nature. Applicant has, sorry, SDO has clearly misunderstood the orders of the High Court dated 15/3/2023 passed in WP 11216 of 2022. He was required to afford an opportunity of hearing to the parties and was required to complete proceedings under section 115 of MPLRC within a period of 90 days from the date of production of certified copy of the order. Full stop. बताइए 115 में आप ही की बात पे चलते हैं, सीधे लैंड रेवेन्यू कोड दीजिए।
sir sir
कहाँ इंटरिम ऑर्डर का प्रावधान 115 में, पढ़िएगा।
नहीं 115 में नहीं है sir.
अरे भाई 115 की प्रोसीडिंग करेंगे तो इंटरिम ऑर्डर कहाँ, किस प्रावधान में कर देंगे आप?
Sir
MPLRC के किस प्रावधान में किया आपने interim order?
sir high court के ऑर्डर के sir.
अरे भाई, you are governed by MPLRC.
Sir
High Court did not ask you to pass any interim order.
sir
आप जितना उलझना चाहते हैं उतना पर्याप्त उलझा दिया जाएगा।
sorry sir, sorry
आप बताइए ना, नहीं 115 में बताइए पढ़ के कहाँ है प्रावधान इंटरिम ऑर्डर का। Next para. There is no provision under section 115 MPLRC to pass interim orders. Petitioner, sorry, SDO was deciding the case under section 115 MPLRC. Thus, contention of the subdivisional officer Dr. Tiwari, Anurag Tiwari, that he had passed interim order is devoid of merits. There is no provision under section 115 MPLRC to pass interim orders. Therefore, Impugned order dated 11/4/2023 cannot be said to be an order of interim nature. Same is hereby quashed. Since parties are already appearing before the subdivisional officer, next date क्या है? Next date क्या है?
Sir
22/4।
22/5 है sir, 22/5।
And next date fixed before the subdivisional officer is 22/5. He shall try to complete the proceedings as per the earlier directions of the High Court. WP number इतना इतना है, dated 15/3/2023 in WP 11216 of 22 and shall complete the proceedings before expiry of period of 90 days.
My lord, my humble submission, it may be transferred to another SDO, my lord.
Subdivision ये सब काम यहाँ नहीं, collector साहब को जाके यहाँ नहीं।
My lord, in fact, my lord, they can't say, my lord, that at this stage, my lord, but my lord, we are under threat.
I have no material to suspect his bona fides. Mistake की है ही है, उसमें लिख लीजिएगा, he admits that he has committed a mistake bona fide. चलिए, मेरे ख्याल से High court आने के बाद इतनी गुस्ताखी नहीं करेंगे, ये गलत आदेश पारित करें।
Obliged.
जो भी लॉ के मुताबिक हो वो करिएगा। I am not saying इनके पक्ष में या उनके पक्ष में करिए।
Exact
Pass orders according to law.
sir.